हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Infinix Smart 8 फ़ोन में आप लोग play store problem को कैसे solve कर सकते हो। अगर आपके पास एक Infinix Smart 8 फ़ोन है और इस फ़ोन में जो है आपको play store problem देखने को मिल रहा है, play store जो है यहाँ पर से ओपन नहीं हो रहे, ऑफलाइन शो हो रहा है, या play store से आप लोग जो है किसी भी एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं कर पा रहे हो, बार बार पेंडिंग शो हो रहा है, डाउनलोड नहीं हो रहा है, इंस्टॉल नहीं हो रहा है, तो कैसे आप लोग जो है play store से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को solve कर सकते हो गाइस। तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। play store problem को solve करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर से आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करते ही आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐप मैनेजमेंट का। तो इस ऐप मैनेजमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो पहला वाला ऑप्शन होगा इस ऐप लिस्ट का, तो इस ऐप लिस्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर से आपको गूगल play store को ढूंढ लेना। आप लोग यहाँ पर सर्च करके भी ढूंढ सकते हो और स्क्रॉल करके भी ढूंढ सकते हो। देख सकते हैं ये रहा गूगल play store, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा गाइस स्टोरेज एंड कैची का, तो इस स्टोरेज एंड कैची पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद क्लियर स्टोरेज का ऑप्शन होगा, क्लियर स्टोरेज पे क्लिक करेंगे। ओके का ऑप्शन होगा, ओके पे क्लिक कर देंगे। ऐसा करते ही आपका गूगल play store का जो भी डाटा, कैची, फाइल्स वगैरह होंगे, सेटिंग्स वगैरह होंगे, वो सब क्लियर और रीसेट हो जाएंगे और आपका जो play store problem है वो भी solve हो जाएगा। हालांकि play store को ऑन होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा अगर आपने यहाँ पर से क्लियर डाटा किया है, लेकिन प्रॉब्लम जो वो ज़रूर से solve हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से जो है आप लोग अपने Infinix Smart 8 फ़ोन में आप लोग play store problem को solve कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।